5 जून को जब भारत ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ वर्ल्ड कप में अपना पहला मुकाबला खेला, उसके बाद महेंद्र सिंह धोनी को लेकर लगातार विवाद बढ़ गया है। महेंद्र सिंह धोनी इस मैच में एक खास तरीके के ग्लव्स पहनकर उतरे थे, जिस पर Balidaan Badge अंकित था। इसको लेकर भारत में जहां सराहना हो रही है, वहीं आईसीसी आपत्ति जता रहा है। तो पाकिस्तान के अब मंत्री भी इस पर कूद पड़े हैं कि धोनी महाभारत करने गए थे इंग्लैंड में या फिर क्रिकेट खेलने गए थे। ये क्या है खास बैज और क्यों इसको पहनकर धोनी उतरे मैदान में? इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद है सेना से रिटायर अधिकारी मेजर जनरल PK Sehgal ji. Sir, क्या था वो खास बैज जिसको लेकर अब पाकिस्तान भी आपत्ति जता रहा है और धोनी क्यों इस तरीके के बैज पहनकर क्रिकेट खेलने के लिए उतरे?
देखो, पाकिस्तान को तो कोई ना कोई मुद्दा चाहिए हिंदुस्तान के खिलाफ माइंड गेम्स करने का, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर करने का, धोनी का मनोबल कमज़ोर करने का, टीम का मनोबल कमज़ोर करने का। वो किसी कंट्रोवर्सी में टीम को इन्वॉल्व करना चाहते थे और धोनी जब ये ग्लव्स पहन के आए, उनको ये मालूम ही नहीं था कि इतना कंट्रोवर्सी हो जाएगा। अगर उनको पता होता या टीम को पता होता तो यकीनन वो ये ग्लव्स नहीं पहनते। ये ग्लव्स नॉर्मल ग्लव्स हैं जो विकेट कीपर के ग्लव्स होते हैं, लेकिन इनके ऊपर वो जो पैरा इसका है, वो हिंदुस्तान की फ़ौज के ऑनरी लेफ्टिनेंट कर्नल हैं पैरा रेजिमेंट के, तो वो पैरा रेजिमेंट का बैज है जो उसने पहना हुआ। उससे ना तो उनकी क्षमता बढ़ती है, ना उनका मनोबल बढ़ता है, ना ही कुछ। और मुझे नहीं लगता था कि उनको पता था कि इस माफी की कंट्रोवर्सी हो जाएगी, लेकिन पाकिस्तान ने आपत्ति उठाई है। उनके मिनिस्टर ने कहा कि हिंदुस्तान का मीडिया जो है इसको बहुत उछाल रहा है। अगर मीडिया वास्तव में लड़ाई करना चाहता है तो सीरिया में जाएँ, रवांडा में जाएँ या इराक में जाएँ। इस माफी की मीडिया की लड़ाई करने की आवश्यकता नहीं। और पाकिस्तान ने ही आईसीसी के सामने आपत्ति रखी है और आईसीसी ने हिंदुस्तान के बीसीसीआई को बोला है कि वो यकीन करें कि धोनी अगले मैच में ये ग्लव्स नहीं पहने। इंटरनेशनल जो रूल्स हैं, रूल्स के अनुसार कोई भी इंसिग्निया आप वियर नहीं कर सकते अपने ऊपर जो किसी पॉलिटिकल इशू को या रिलीजियस इशू को या कोई कंट्रोवर्सी को उछाल सके। ऐसे में बड़ा लाजमी है कि जो इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं उनको फॉलो किया जाए। और अगर ज़रूरत पड़ी तो चाहे देशवासी चाहते हैं कि वो पहने रखें, लेकिन एक नॉन इशू को इशू बनाने का कोई फ़ायदा नहीं। हिंदुस्तान को ग्रेस दिखानी चाहिए, धोनी को ग्रेस दिखानी चाहिए, बीसीसीआई को ग्रेस दिखानी चाहिए। और उस ग्लव को अगर इतनी बड़ी आपत्ति है तो उसको निकाल दे।
सर, क्या है वो Balidaan Badge की अगर हम बात करें तो जिसको पहन के अपने ग्लव्स में धोनी ने उतरा था, तो Balidaan Badge की खासियत क्या है? क्योंकि वो सेना से जुड़ा हुआ है, हर कोई उसे पहन भी नहीं सकता है। तो धोनी में ऐसे ऐसे में धोनी कैसे पहन के उतरे और उसकी जो है पराक्रम की क्षमता क्या है या फिर पराक्रम का जो उसका संदेश है वो क्या है?
वो जो Balidaan Badge है, वो जो नॉर्मल पैराट्रूपर्स का जो बैच है वो उनका वो बैच है। और क्यों उस रेजिमेंट के, क्योंकि वो लेफ्टिनेंट कर्नल है, ऑनरी लेफ्टिनेंट कर्नल, तो उन्होंने वो बैच पहना।
उनको नहीं मालूम था कि इस माफी कंट्रोवर्सी होगी, मुझे इसका 100% यकीन है। ना ही बीसीसीआई को मालूम था कि इस माफी की कंट्रोवर्सी होगी, क्योंकि क्या ये पॉलिटिकल इशू को रिफ्लेक्ट करता है या रिलीजियस इशू को रिफ्लेक्ट करता है या किसी के इंटरेस्ट के को चोट पहुंचाता है, मुझे नहीं लगता। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान ने इस माफी की कंट्रोवर्सी उठा ली है और आईसीआईसी ने इस इशू को रेज़ किया है, ऐसे में बड़ा लाजमी है कि उस ग्लव को ना पहना जाए।
सर, जिस प्रकार से देश के तमाम लोग कह रहे हैं कि धोनी को ये ग्लव्स पहनना चाहिए और सेना के प्रति जो उनका प्यार है वो हमेशा वो दिखाते रहते हैं, तो क्या अब अगले मैच में ऐसे में पहनना चाहिए उनको, जिस प्रकार से वो सेना के लोग लेकर भी लोगों को बढ़ावा देते हैं कि सेना में शामिल होना चाहिए? अब मैच अगला 9 तारीख को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, क्या उनको उस मैच में पहन के उतरना चाहिए या फिर पीछे छोड़ जाना चाहिए?
ये मैं उनकी अपनी मेच्योरिटी पर छोड़ देता हूँ। एक तरफ देशवासी चाहते हैं, बीसीसीआई ने आईसीसी को कहा कि अपने डिसीजन को रिव्यू कीजिए, लेकिन रूल्स are rules. अगर उसको चुनौती देंगे तो आपके खिलाफ पेनल्टी लग सकती है, जो हिंदुस्तान के वर्ल्ड कप जीतने में नुकसानदेह हो सकता है। ऐसे में मुझे लगता है कि आपको ग्रेस दिखाने की आवश्यकता है और उसको कोई पहनने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि उस ग्लव्स से ना तो धोनी की क्षमता बढ़ रही है, ना ही कोई फ़ायदा हो रहा है। लेकिन अगर आपके दुश्मन, खास करके पाकिस्तान को उससे बड़ी आपत्ति है, तो हम बड़ा लाजमी है कि हम माइंड गेम्स वगैरह में इन्वॉल्व ना हो, स्पोर्टिंग स्पिरिट जो है उसको दर्शाए।
वर्ल्ड कप से जुड़ा हुआ एक घटना जो सामने में आया है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि बीसीसीआई या कोई भी खेल संगठन जो स्पोर्ट्स फेडरेशन होते हैं उस पे सरकार हुक्म नहीं चलाते हैं और हस्तक्षेप भी नहीं करते हैं। खेल संगठन ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो अपने तरीके से अपना स्पोर्ट्स बॉडी को चलाते हैं। वर्ल्ड कप में जो घटना हुआ उसमें भारत के साख से जुड़ा हुआ जो बात सामने में आया, मैं ये कहना चाहता हूँ कि बीसीसीआई उसको अपने लेवल से अच्छी तरह से उसको टेकअप करे आईसीसी के साथ, और भारत में जनता जो भावना है उसको ध्यान में रखते हुए अपने पक्ष है उसको अच्छी तरह से रखे। वैसे खेल मंत्री होने के नाते इस तरह का घटना जानकारी रखना हमारे दायित्व है, इसलिए मैं बीसीसीआई को ये कहना चाहता हूँ कि आप अपने तरीके से खेल और उससे जुड़े जुड़े हुए जितने भी काम है उसको अच्छी तरह से देखें और भारत देश से जुड़ा हुआ, देश साख से जुड़ा हुआ कोई भी बात है तो सरकार को उसका जानकारी दे तो अच्छी बात है। और मुझे विश्वास है कि बीसीसीआई उसको अपने तरीके से अच्छी तरह से इस मामला को आईसीसी के साथ टेकअप करके इस मसले को हल करेंगे। और Mahendra Singh Dhoni का जो एक अपना एक पहचान है, वो देश का एक पहचान है, हमारे सेना का एक पहचान है, वो कोई राजनीति नहीं है। तो उसके हिसाब से बीसीसीआई उसके साथ खड़े रहे। तो अभी मुझे जो खबर मिला है तो बीसीसीआई ने एक स्टैंड दिया है, तो बीसीसीआई का जो स्टैंड है वो अच्छी तरह से रखे, मेरा ऐसा कहना है।
सर,
In English, sir, one second.
sir, आपको लगता है कि sir
Just first say it in English.
Pakistan के मंत्री कहते हैं कि Cricket खेलने गए हैं, महाभारत करने के लिए नहीं गए। इस तरीके का बयान पाकिस्तान की तरफ से आता है।
उसी के बाद ये सर बवाल खड़ा हुआ है।
नहीं, मुझे इसको राजनीतिक दृष्टि से मुझे कुछ कहना नहीं है।
कमर्शियल व्यापारिक जो है प्रचार है वो नहीं है, कोई धार्मिक प्रचार नहीं है, कोई राजनीतिक प्रचार नहीं है। वो तो इनका एक देश के लिए, सेना के लिए एक वो है, उसके लिए उन्होंने लगाया हुआ। मुझे नहीं लगता इस पर आईसीसी कोई आपत्ति करनी चाहिए।